रणथंभौर टाइगर रिजर्व के टाइगर T104 को पिछले तीन साल से वन विभाग ने रणथंभौर में ही एक बंद एनक्लोजर में भीड़ इलाके में कैद किया हुआ है। इस बाघ की रिहाई के लिए वन्यजीव प्रेमी लगातार सरकार से राब्ता कायम कर रहे हैं और ये कोशिश कर रहे हैं कि इस बाघ को स्वच्छंद विचरण का मौका दिया जाना चाहिए। साल 2019 में इस बाघ को तीन लोगों को मौत के घाट उतार देने के कारण पकड़ करके करौली से कैद किया गया था। तब से ये बाघ कैद में है। वन्यजीव प्रेमी लगातार दबाव बना रहे थे क्योंकि इससे पहले एक बाघ टी चौबीस को भी पकड़ा गया था और वो बहुत ज़्यादा बुजुर्ग हो चुका है, उसको छोड़ा भी नहीं जा सकता, उसके बोन कैंसर भी हो चुका है। ऐसे में बाघ T104 को टी चौबीस जैसे नकारात्मक अंजाम ना झेलना पड़े और खुली आज़ादी वाली ज़िंदगी मिले, इसके लिए वन विभाग ने एक प्रस्ताव बना करके एनटीसीए को यानी नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को भेजा है ताकि बाघ को रणथंभौर से निकाल करके मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व के बड़े एनक्लोजर में छोड़ा जा सके। मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व में करीब 28 हेक्टेयर का एक बड़ा एनक्लोजर बनाया हुआ है, जिसमें छोड़ने के लिए वन विभाग ने एक प्रस्ताव नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को भेजा है। वो अगर इस पर मोहर लगा देती है तो रणथंभौर में भीड़ इलाके के अंदर महज दो हेक्टेयर के एनक्लोजर में रह रहे इस बाघ को बड़ा स्थान मिल पाएगा और दूसरे टाइगर रिजर्व में वहां पर इसके साथ बाघिन को छोड़ने की भी संभावना होगी ताकि मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व में बाघों का कुनबा भी बढ़ सके और इस बाघ को लंबे अरसे की कैद से रिहाई भी मिल सके। देखना यह होगा कि बाघ T104 उर्फ चीनू का भविष्य क्या होता है, इसे इस लंबी कैद से रिहाई मिल पाती है या नहीं। कैमरा पर्सन दिलीप चेची के साथ में Arbaz Ahmed, न्यूज़ 18 के लिए जयपुर से।